साहब, ऐसा तो नहीं है, चीजें तो बदली है ना यूपी से, आपकी सत्ता के बाद तो बहुत कुछ बदलाव हुआ है और बहुत सारी चीजें बदली है, धार्मिक स्थलों का विकास हो रहा है, व्यापार भी आ रहा है, निवेश भी आ रहा है और बजट हो रहा है, तो चीजें अलाउ।
बदली है बिल्कुल। आ, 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 बम फटने लगे जज। अब हाँ हाँ आज आज आपने आपने कहा कि चालीस हजार, शायद चालीस हजार करोड़ का एम ओ यू आपने बताया।
हाँ
मुझे बता दें कि समाजवादी सरकार जाने के बाद कौन सी वो नई इंडस्ट्रीज हैं, कहाँ पे लगी हुई हैं, उनकी फोटोज दिखा दें, कहीं चर्चा में आ जाएं। चालीस हजार करोड़ बहुत बड़ी कीमत हो, बहुत बड़ा अमाउंट है, तो उसमें तो पता नहीं कितनी सारी जो इंडस्ट्रीज हैं, जब तक आप कोई नया पावर प्लांट लगा हो समाजवादी पार्टी की सरकार जाने के बाद, क्योंकि जब तक बिजली का उत्पादन नहीं बढ़ाएंगे।
ठीक है, मैं इसका जवाब लूंगा आलोक जी से, पहले और भी मेहमानों से एक एक रिएक्शन ले लेता हूं, मैं लूंगा आलोक जी से जवाब लूंगा। सर चंद्रप्रकाश जी हमारे साथ बजट एक्सपर्ट है। चंद्रप्रकाश जी, ये बजट जो आया भारी भरकम बजट, आपको लगता है कि यूपी के विकास में एक नए पंख लगाएगा? क्योंकि हर सेक्टर्स को दिया है और बड़ा बड़ा अमाउंट दिया है।
देखिए सर, बजट जो भी होता है उसमें तो सबसे पहले चीजें हमें ये देखनी होती है कि इसका कैपिटल कहाँ इन्वेस्टेड हो रहा है। और हमारे जो खन्ना साहब ने जो बजट पेश किया है, मैं देख रहा हूं कि इसमें लगभग तैंतीस परसेंट थर्टी थ्री परसेंट इन्होंने जो है कैपिटल नेचर में इन्होंने इंफ्रा इंफ्रा के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए इन्होंने जो है बजट बनाया है कि वहां भी ये अपना पैसे को खर्च करेंगे। और नो डाउट सर, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर अगर हमारा डेवलप करेगा तो कहीं ना कहीं रेवेन्यू जनरेशन तो बहुत अच्छी खासी होगी। और इन्होंने जो रेवेन्यू अकाउंट में इन्होंने कुछ लगभग सिक्सटी सिक्स परसेंट इन्होंने सिक्सटी सेवन परसेंट के आसपास इन्होंने खर्च किया है। इसमें इन्होंने सारे वर्ग को इन्होंने कवर्ड किया है। इसमें इन्होंने जो है जो इनके पिछले में ये जो क्या कहता है किसानों को पानी वगैरह की जो समस्याएं थी उसके लिए भी इन्होंने दिया है। जो हमारे लाचार और बेसहारा औरतें थी उनको इन्होंने पेंशन योजना इन्होंने बढ़ाया, पांच सौ से बढ़ा करके एक हजार किया है। तो कहने का मतलब कि कुछ न कुछ इन्होंने हर वर्ग को दिया है। और सबसे बड़ा चीज ये है कि ये जो कैपिटल एक्सपेंडिचर ये कर रहे हैं लगभग तैंतीस परसेंट, इससे कहीं ना कहीं हमारे प्रदेश को तो समृद्धि तो मिलेगी ही मिलेगी। तो कुल मिलाकर के सर बजट बहुत अच्छा है।
ठीक, अतुल सेठ साहब, आप एम एस एम ई एक्सपर्ट हैं और देखिए एम एस एम ई एम एस एम ई की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है। सर, आप इस बजट को किस नजरिए से देख रहे हैं? एम एस एम एस एम ई sectors पर आपको लग रहा है कि इसका असर दिखेगा? अतुल जी, अतुल जी आप अनम्यूट करिएगा, आपने म्यूट कर रखा है अपना। जी बोलिएगा। चलिए अतुल जी, आपकी आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही है, शायद आपने म्यूट किया। आलोक जी, आलोक जी एक बड़ा सवाल जिस तरह उठा रहे हैं, देखिए आपने हर सेक्टर्स को छुआ और खासकर पर्यटन के क्षेत्र में हर चीज में और निवेशक और चीजें ऐसा नहीं है कि बदली है, लेकिन समाजवादी पार्टी को नजर नहीं आ रहा है। समाजवादी पार्टी कहती है धरातल पर बताइए कहां है। और इसमें एक सवाल उन्होंने पॉइंट आउट किया सर, वो वो सवाल वैलिड था। हालांकि cm yogi सख्त हुए, सब विभागों को ताकीद भी दी उन्होंने, ये खबर हमने भी चलाई थी और बताई भी थी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे विभाग थे जो बजट ही खर्च नहीं कर पाए।
हाँ शर्मा जी, आ, कोई भी सरकार आएगी, जो भी बजट बनेगा, सौ प्रतिशत खर्च कोई भी सरकार नहीं कर पाती है, क्योंकि यह लगातार एक चलने वाली प्रक्रिया है और जिन प्रोजेक्ट्स के लिए पैसा दिया जाता है उसमें पूर्ति हो गई। मान लीजिए किसी आपने किसी सड़क को कहा कि ये सौ करोड़ में बन जाएगी, हो सकता है वो सड़क नब्बे करोड़ में ही तैयार हो जाए, तो दस करोड़ तो आपका बचेगा ना, उससे कोई विकास की गति बाधित नहीं होने वाली है, पहली बात। दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा कि उत्तर प्रदेश इस समय पर्यटन के के विकास में भी इस समय नंबर एक पर पहुंच गया है। आप जितने भी इसमें विदेशी पर्यटक और देश के पर्यटक पहले सिर्फ ताजमहल के दीदार करने के लिए ही उत्तर प्रदेश में आते थे, आज वे अयोध्या जा रहे हैं, काशी जा रहे हैं, मथुरा जा रहे हैं, विंध्य धाम जा रहे हैं, चित्रकूट जा रहे हैं, नैमिषारण्य जा रहे हैं। इन सभी धामों का विकास सुनियोजित रूप से yogi adityanath जी की सरकार ने किया है। हमने अपने धार्मिक क्षेत्रों के को साथ साथ पर्यटन के रूप में भी एक विकसित करके रोजगार सृजन कर रहे हैं और वहां पर सुविधाएं हम बढ़ा रहे हैं। आप देखिए अयोध्या का रूप बदल गया। ये पॉलिटिकल पार्टियां जो राम का विरोध करते थे, अयोध्या के विकास को भी बाधित कर दिया था, जाते नहीं थे, देखते नहीं थे अयोध्या में क्या बुरा हाल था। और आज देखिए आप अयोध्या जगमगा रही है, अयोध्या लग रहा है कि इसे भगवान श्री राम के त्रेता युग में अयोध्या रही होगी, वैसा ही आज दृश्य वहां पर उत्पन्न होता है। क्या ये हमारे लिए गौरव की बात नहीं है? समाजवादी पार्टी को उसमें गौरव नहीं होता है क्या? जिस काशी में आप जाते हैं, आज काशी कॉरिडोर को देखिए, हजारों करोड़ रुपए खर्च करके आज काशी का रूप बदल गया है, घाट सुनियोजित हो गए, साफ सुथरे हो गए हैं, वहां पर व्यापार बढ़ गया है, जो बिजली के तार लटकते थे वो सब आज समय भूमिगत कर दिए गए हैं। कितना विकास साफ साफ दिख रहा है, चाहे बढ़ते विकास को देख लीजिए। वहीं साथ साथ आधुनिकता से भी हम जोड़ रहे हैं। एरो सिटी लखनऊ के अंदर बनाई जाएगी पंद्रह सौ एकड़ में, ये एक बड़ा विकास का कार्य है। हम जो जेवर में हमारा इंटर इंटरनेशनल हवाई अड्डा बन रहा है, अगले साल उसका उद्घाटन हो जाएगा और वो लगता है कि मुझे लगता है एक बड़ा ही आमूलचूल परिवर्तन करेगा उत्तर प्रदेश की बजट को भी, हमारी अर्थव्यवस्था को भी, क्योंकि उस एयरपोर्ट की वजह से यूपी में काफी निवेश आ रहा है, एक बिजनेस हब बनने जा रहा है उत्तर प्रदेश का जो है ग्रेटर नोएडा का ये एयरपोर्ट, और आप देखेंगे इसमें रोजगार भी मिलेगा।
जी जी बिल्कुल, बिजनेस हब बनने जा रहा है आलोक अवस्थी जी, लेकिन बड़ा सवाल है कि विपक्ष को ये नजर क्यों नहीं आता। इसी पर हम बात करेंगे। एक छोटे से ब्रेक के लिए हम रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद मेजर साहब से ही पूछेंगे आलोक साहब कि ये ये चीजें क्यों नहीं दिखाई दे रही हैं। धार्मिक नगरियों का कायाकल्प हो रहा है, हाईवेज बन रहे हैं, एयर कनेक्टिविटी बहुत ज्यादा बढ़ी है, लेकिन ये चीज विपक्ष को क्यों नजर नहीं आती। ब्रेक हम चर्चा कर रहे हैं कि ये बजट कैसा है और क्या वाकई में विकास की रफ्तार को और बढ़ाएगा यूपी के, आपको नजर आता है खासकर एम एस एम ई सेक्टर्स के अंदर? सर
एकदम सर, हमारा जो यूपी है राज्य, ये सबसे बड़ा राज्य है और किसी भी राज्य या देश की प्रगति के लिए उसका इंफ्रास्ट्रक्चर का बढ़ना बहुत अति आवश्यक है।
हम्म
तो इस बजट में जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर ने प्रावधान लाए हैं, जिससे कि हमारे तीस चालीस परसेंट पैंतीस परसेंट हम कैपिटल इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उसका इफेक्ट ये होगा कि जो हमारे रोड्स, इंफ्रा, बिजली में सुधार होगा, प्लस जो इन्होंने हमारे यंग पॉपुलेशन को ट्रेन करके और जो आउटले किया है उन्होंने, जो सृजन योजना है, जो रोजगार सृजन योजना आई है, उससे जो छोटे मझौले बिजनेसमैन है उनको ये बेनिफिट जरूर पास ऑन हो सकता है। अब जब तक हमारे देश में हमारे युवाओं के लिए ट्रेनिंग का प्रोग्राम नहीं चलेगा तब तक वो किसी भी कार्य को सक्सेसफुली कर नहीं सकते। तो ट्रेनिंग सबसे इंपॉर्टेंट है, सिर्फ लोन दे देने से कार्य नहीं होता। लोन को प्रभावी बनाना है, उसका सुगम तरीके से रिपेमेंट हो जाए, उसके लिए आपको उनको एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन बनाने के लिए आपको ट्रेनिंग देना बहुत जरूरी है। तो जो ट्रेनिंग की व्यवस्था लाई जा रही है और जिस हिसाब से धीरे धीरे सुधार किया जा रहा है, जो समय पहले जो बारह घंटे में सामान पहुंचता था वहां अब आठ घंटे में पहुंच रहा है, तो आपकी कॉस्ट कम हो रही है। तो ये प्रगति, देश की प्रगति ग्रेजुअली इसी तरह होती है। जो आप विगत दस वर्षों में आपने देखा भी होगा कि हमारी जी डी पी में ग्रोथ हो रही है, हम पांचवें नंबर पे पहुंच गए। एक ट्रिलियन डॉलर का जो टारगेट है यूपी का, वो जरूर मीट होगा। जब तक इंफ्रास्ट्रक्चर में तेजी नहीं आएगी, बढ़ोतरी नहीं होगी, वो मीट होना बहुत मुश्किल था। तो इसमें ये बहुत जागरूकता से इस बजट को लाया गया है, तो मुझे लगता है कि एम एस एम ई को ये फायदा देगा।
ठीक है मेजर साहब, एक बड़ा सवाल है, आप लोगों को सर विकास क्यों नजर नहीं आ रहा? ये बजट का ही तो हिस्सा है सर। आज हाईवेज बन रहे हैं, एयर कनेक्टिविटी बढ़ रही है, धार्मिक स्थलों का उद्धार हो रहा है और वाकई में चीजें बदली है, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में मेडिकल कॉलेजेस बन रहे हैं, खेलों को बढ़ावा दिया जा रहा है, हो तो रहा है सर, फिर भी आप सिर्फ विरोध करने के लिए विरोध, क्योंकि भाई विपक्ष में बैठे, ये नजर आता है।
देखिए, मैंने जो भी आपको बातें गिनाई वो एक तथ्य है जो कोई भी व्यक्ति जानता है, उसको पता है कि हाँ पिछली बार अगर इतना पैसा जो है वो वापस गया, जो चीजें धरातल पे नहीं हुई, जो पशुओं की बात मैंने कही तो वो सब जानते हैं। मैंने कोई मनगढ़ंत या केवल विरोध करने के लिए ही ऐसी बात नहीं कही। जो सही है, जहाँ पे विकास हुआ, जैसा आपने कहा धार्मिक टूरिज्म जो एक है, निश्चित रूप से वहां बढ़ोतरी हुई है, उससे फायदा होगा, उन शहरों को फायदा जरूर होगा, अयोध्या को फायदा होगा, काशी को फायदा होगा। लेकिन जब आप एक सरकार से अपेक्षा करते हैं तो आप यूपी के अस्सी जिलों की बात करेंगे, आप केवल दो जिलों की बात नहीं करेंगे। वो राजनीतिक तौर पे आपको वोट दिलाने के लिए तो कारगर होगा, लेकिन बाकी के जो अब जो जिले हैं उनके बारे में क्या?
नहीं नहीं सर, ऐसा नहीं है, नहीं नहीं। अब मेजर साहब, अगर अयोध्या का विकास हो रहा तो आसपास के जिले हैं, चाहे वो अंबेडकर नगर हो, गोंडा हो, आसपास के जिले के लोगों को रोजगार मिलता है सर, बहुत सारे जिले कनेक्ट होते हैं, ऐसा नहीं कि अयोध्या के लोगों को फायदा हुआ, ये आप आप ये ये तो आप नहीं कह सकते सर।
तो बहुत कम।
ये आपकी सोच है, मैं अपनी बात रख रहा हूँ।
हाँ
भाई हम आपकी राय है, ये मेरी राय है। दूसरा जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, जब आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात करते हैं तो आपको ये बताना होगा कि बिजनेस लगाना कैसे आसान हुआ।
हम्म
वो पांच बिंदु आप गिनाएंगे कि भाई हमने टैक्स रिबेट दी, हमने स्किल जो है डेवलपमेंट करने के लिए ये ट्रेनिंग ऑर्गेनाइज करी जहां से आप स्किल डेवलप करेंगे, ये आप कर लेंगे। तीसरी चीज आप कहीं ना कहीं आप बताएंगे ना कि कैसे जो है ईज ऑफ वन विंडो होगा कि भाई आपको जो है G S T registration, PAN registration आप ये यहाँ से करा लेंगे, इस तरीके से जल्दी हो जाएगा, कोई रिबेट्स होंगी, तब तो बिजनेस ग्रो करेगा। सिर्फ बोल देने से तो बिजनेस नहीं ग्रो करेगा। जैसे हम बात करते थे विकास की, इंफ्रास्ट्रक्चर, अगर मैं कहूं कि लखनऊ में
नहीं सर, ये तो कहते हैं हम सिंगल विंडो सिस्टम रखा हुआ है, निवेशकों के लिए सिंगल विंडो की बात करते हैं सर।
कौन से निवेशक हैं, वो कौन सा निवेश है, जैसा मैंने कहा ना चालीस लाख करोड़ का एम ओ यू बता रहे हैं। दो तीन बार मैंने देखा लखनऊ में इंटर वो समिट हुआ जिसमें इन्वेस्टर समिट हुआ, हजारों करोड़ की होर्डिंग लग गई थी रास्ते के किनारे, लेकिन बना क्या? तो जैसे अगर आप समाजवादी पार्टी की बात करें, मुझसे आप एकदम से पूछेंगे लखनऊ में क्या है, आप सिर्फ वहां की, तो मैं अगर आपको गिना दूंगा तो दस चीजें ऐसी गिना दूंगा जो आपको दिख जाएंगी। जब आप दिल्ली से आएंगे आपको वो एक्सप्रेसवे दिख जाएगा, जब लखनऊ आएंगे आपको मेट्रो दिख जाएगी, आपको एच सी एल दिख जाएगी जो तीन सौ एकड़ में बनी हुई, आपको इंटरनेशनल स्टेडियम दिख जाएगा, योगी जी जिस दफ्तर में बैठ रहे हैं वो बनाया हुआ भवन दिख जाएगा। तो ऐसी अनगिनत चीजें आपको दिख जाएंगी, तो हम बता सकते हैं कि ये है इंफ्रास्ट्रक्चर।
ठीक है आलोक जी, आलोक जी आप बता पाएंगे इनको?
तो इस तरीके से ये लोग
नहीं, वो तो कह रहे हैं हमारे पास लंबी फेरिस्त है, ये बता दे कि हम पे क्या, आपने क्या किया।
हाँ, मैं जरूर बता पाऊंगा, मैं जरूर बता दूंगा, क्योंकि अगर आप उद्योगों की चर्चा करेंगे तो आपको फिर यह देखना पड़ेगा कि आपके कार्यकाल में उत्पाद कर, क्योंकि हम हम जो है अगर उद्योग की चर्चा करेंगे तो उत्पाद कर से ही हम तुलना करके आपको बता सकते हैं। एक्साइज जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में, तेरह हजार करोड़ का कलेक्शन था दो हज़ार सोलह सत्रह में आपके सरकार के बजट में। आज का जो बजट का हमारा जो आंकड़ा है अट्ठावन हजार तीन सौ सात करोड़ रुपए का। तो कहां तेरह हजार करोड़ रुपए एक्साइज मिल रहा था? यानी कि जब चीजें बनेंगी, बिकेंगी, विकास होगा, तभी सरकार को कर प्राप्त होगा। तो तेरह हजार करोड़ तो आपने प्राप्त किए थे, अट्ठावन हजार करोड़ आज प्राप्त कर रहे हैं। तो अगर उद्योग नहीं बढ़े तो ये कर कहां से बढ़ गया? हमने तो कोई करों की दर नहीं बढ़ाई है।
हम्म
तो ये सिंपल खाली विपक्ष को एक विरोध करना है, उसका कोई लॉजिक तंत्र नहीं देना है। और एम एस एम ई की जहां तक हम बात करते हैं, एम एस एम ई में भी छियानबे लाख यूनिट इस समय काम कर रही है। दो लाख करोड़ का निर्यात उत्तर प्रदेश को से हो रहा है, यह एक बहुत बड़ी संख्या है। आज दो लाख तिरसठ हजार दो लाख तिरसठ हजार करोड़ एस जी एस टी का जो है हमारे पास अंश आता है।
और पंद्रह हजार अट्ठावन हजार तीन सौ सात करोड़ रुपए एक्साइज का आता है। चार हजार मेगावाट क्षमता का सोलर पार्क उत्तर प्रदेश ने विकसित कर रहा है। हम ग्रीन एनर्जी, सोलर एनर्जी की तरफ बढ़ावा दे रहे हैं। प्रधानमंत्री जी ने जैसे कहा है कि हम एक करोड़ घर में सोलर एनर्जी प्लांट लगाएंगे, उससे तीन सौ यूनिट की बचत होगी जो प्लांट लगाएगा। ये एक बहुत बड़ा कार्यक्रम है। आज हर घर नल पहुंचाने की जो नीति चल रही, बुंदेलखंड जो पानी से ग्रसित रहता था, पानी वहां मिलता नहीं था पीने का, आज हर घर नल के माध्यम से पानी पहुंच रहा है। ये बुनियादी सुविधाएं हैं जिनको पहले की सरकारों को काम करना चाहिए था। लोग गरीबी की रेखा के नीचे क्यों थे? आज देश के अंदर पच्चीस करोड़ और उत्तर प्रदेश के अंदर छह करोड़ लोग गरीबी रेखा से ऊपर आए हैं। ये हमारे पास आंकड़े हैं।